नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे धर्मसुधार और प्रबोधन। और ये समय है सन तेरह सौ से लेकर सन अट्ठारह सौ ईस्वी का। तो इस समय पे हमने पहले देखा कि किस प्रकार से विभिन्न धर्मों की व्याख्या हुई और अलग-अलग तरह से किस प्रकार से परिवर्तन हुए। आज हम देखेंगे प्रबोधन क्या हुआ, प्रबोधन किसे कहते हैं और प्रबोधन है क्या वास्तव में। तो प्रबोधन समझने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि धर्म और विज्ञान का रिश्ता क्या है। तो साथियों, एक ये मानी हुई बात है कि इनके बीच का जो रिश्ता है वो बहुत हद तक विपरीत है। अर्थात हम समझ सकते हैं कि जो विज्ञान है वो कुल मिलाकर आधारित है ऐसी अवधारणाओं पे जो कि भौतिकी से जुड़ी होती हैं, और जो धर्म होता है उसकी जो मूल भाषा है, मूल परिभाषा है, वो वैचारिक होती है। विचार तो दोनों में लगता है, लेकिन भौतिक और तात्विक, अर्थात धर्म जो होता है लोगों के मानसिक भावनाओं का रूप होता है, जो विज्ञान होता है वो भौतिक संसार का होता है। अब यही है प्रबोधन, Enlightenment. अठारहवीं सदी जो आई उस समय पे प्रबोधन के बारे में लोगों ने समझा, लोगों ने जाना और विचार किया। ये कैसे हुआ? क्योंकि हमने देखा था पहले कि जिस प्रकार से चर्च जो था वो कुल संपदा पे, बहुत सारी संपदा पे उसने अधिकार कर रखा था, और भी अलग-अलग धर्मों में बहुत सारी रूढ़िवादी बातें थी, बहुत सारे ऐसे चीज़ें थी जो कि लोगों को पसंद नहीं आती थी। आम जनता जो थी, अर्थात जो विचारक थे, उसमें पे बहुत सारे विचारक थे जिन्होंने इस पर विचार किया। जो क्रांतियां हुई वो भी प्रबोधन के कारण हुई, क्योंकि हम जानते हैं कि लोगों की सोच जो होती है, आम जनता जो होती है वो धर्म के बारे में सोचती है, और वहाँ पे अगर बहुत सारी रूढ़िवादिता है। और विज्ञान जो है, अठारहवीं सदी जब थी तो विज्ञान में बहुत सारे आविष्कार हुए, बहुत सारी चीज़ें बनी जिसने लोगों का जीवन आसान बनाया। तो लोगों को ये लगने लगा कि जो विज्ञान है वो आने वाले समय में हमारे जीवन को बदल देगा। धर्म तो है, अर्थात लोगों का जो धर्म है, नियम है, ईश्वर से प्रार्थना करना, चीज़ों को मांगना, खुशहाली की कामना करना, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो उन्होंने देखा। जो विज्ञान है उसमें बहुत सारी चीज़ें बन रही थी और लोगों का जीवन उससे सुधर रहा था और उससे अधिक से अधिक उन्हें सहूलियत प्राप्त हो रही थी। तो जो प्रबोधक थे उनका ये मानना था कि जब विज्ञान जो है हमें अच्छी अच्छी चीज़ें दे सकता है, भौतिक सुख साधन की चीज़ें उपलब्ध करा सकता है, तो ये जो आधुनिक सोच है वो मनुष्य पे अधिक प्रभावी है और इन विचारों से ही आधुनिक समाज जो है, औद्योगिकीकरण हुआ उस समय पे आपने, हम पहले देख चुके हैं कि औद्योगिकीकरण जो हुआ, औद्योगिक क्रांति हुई, साथ ही साथ अलग-अलग देशों में क्रांतियां हुई, लोकतंत्र की स्थापना हुई और भी बहुत सारी बातें हुई, राजशाही चीज हटी और इतनी अनेक प्रकार की चीज़ें बनी जो आज के समय में हम जैसे देखते हैं, रेलगाड़ी है, हवाई जहाज है और इसी प्रकार से लाइट है, दवाइयाँ हैं, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हैं, वो धीरे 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 कुछ हद तक वो बनने लगे थे और वो दिखाई दे रहा था कि आने वाले समय में ये सारी चीज़ें जो है, विज्ञान की जो चीज़ें हैं, लोगों के जीवन पे प्रभाव डालेंगी। अब मुख्य तौर पे ये जो विचारक थे, जैसे वाल्टेयर थे, क्योंकि इन्होंने विज्ञान को देखा था और ये उस समय पे फ्रांस में, अमेरिका में, रूस में ये चीज़ें धीरे धीरे विकसित करी जा रही थी। वाल्टेयर थे, इसके साथ साथ दिदेरो थे। ये विचारक विज्ञान को समर्थन करते थे और इनके लिए लगता था, इसके साथ साथ डेविड ह्यूम, ये मुख्य तौर पे विचारक थे जो इन चीज़ों को सोचते थे। अर्थशास्त्र के जनक जो एडम स्मिथ थे, और इन्होंने इन सब चीज़ों को समाज के साथ जोड़कर, लोगों के जीवन के साथ जोड़कर देखा और उन्हें ये महसूस हुआ कि जो विज्ञान है वो क्रांतिकारी परिवर्तन ला देगा। साथ ही साथ जो दिदोरो थे वे कुल मिलाकर इन विचारों को फैलाने के लिए इन्होंने रचनाएं भी लिखी, अपने ग्रंथ लिखे जिसमें इन चीज़ों का वर्णन किया गया। और प्रबोधन के मुख्य विचारधाराएं क्या थी? तो मुख्य विचारधारा था विकास की अवधारणा। हमने देखा कि मनुष्य समय के साथ साथ विकसित होता जा रहा है और विकसित होने के साथ साथ इस प्रकार की चीजें उन्होंने बनाना प्रारंभ कर दिया जिससे कि जीवन अधिक समृद्ध हो, विकास हो, समय के साथ साथ दुनिया बेहतर होती जाती है। आधुनिक दुनिया, क्योंकि हम चीज़ों को अपने हिसाब से बनाते जाते हैं, जो प्राकृतिक तौर पर उपलब्ध संसाधन है, जंगल है, पानी है, जमीन है, उन सब चीज़ों को हम अपने आधार पे बनाते जाते हैं। तो विकास की अवधारणा आई, अर्थात मनुष्य समय के साथ साथ विकास करता है और अपनी चीज़ों को अपने हिसाब से बनाता जाता है और धीरे धीरे ये जो विकास है इसी से मनुष्य खुश होता है। चूंकि मनुष्य की जब तरक्की होती है तो उसे खुश महसूस होता है, जब उसके आसपास की चीज़ों का नुकसान होता है तो वो दुखी होता है। तो भौतिक सुख साधन जो है वो विकास की अवधारणा से जुड़ गए। अर्थात यदि मनुष्य चीज़ों को अपने आधार पे बनाएगा, तकनीक को अपने आधार पे बनाएगा तो निश्चित तौर पे वो खुश रहेगा, और यदि चीज़ें उसके हिसाब से नहीं बनेंगी तो वो दुखी होगा। और यही सोच जो था विकास की अवधारणा है।
अब मनुष्य तो स्वतंत्र है और उसके आसपास प्रचुर संसाधन फैले हुए हैं, तो इन संसाधनों का प्रयोग वो कैसे करे, क्योंकि मनुष्य स्वतंत्र है और वो संसाधन का उपयोग अपने लिए कर सकता है। तो अब जो संसाधन है, तो इन संसाधनों का वृद्धि होना और जीवन में खुशहाली आना, अर्थात भौतिक सुख साधन का जुड़ जाना, ये विकास की अवधारणा है। और इसमें मनुष्य न सिर्फ आर्थिक तौर पे स्वतंत्र है बल्कि सामाजिक तौर पे भी, क्योंकि अब जो समय बदला उसके आधार पे लोगों के जीवन से बहुत सारी बंदिशें भी हट गई, राजशाही इत्यादि हट गई और बहुत सारी चीज़ें हट गई, तो उसे स्वतंत्रता मिल गई। अब वो अपने आधार पे जीवन जी सकता है। लोकतंत्र जहाँ पे आया वहाँ पे ये देखा गया कि लोगों का शासन लोगों के लिए होता है, तो और अधिक उनको आज़ादी मिल गई। तब ये विकास की अवधारणा में ये चीज़ें आई। इसके साथ साथ तर्क का युग, हमने पहले देखा था कि जब पुराना समय था उस समय पे लोगों को बात करने की आज़ादी नहीं थी। साथ ही साथ जहाँ पे जैसे चर्च था तो लोगों को चर्च इत्यादि के द्वारा भी बंदिशें लगाई जाती थी। पहली सदी में, तीसरी सदी में हमने देखा जब कैथोलिक धर्म का विकास हुआ तो वहाँ पे जो चीज़ें थी लोगों को आज़ादी नहीं होती थी। इस्लाम में भी इसी प्रकार बातें थी, वैदिक धर्म भी इसी प्रकार बातें थी, लोगों को आज़ादी नहीं मिलती थी, तर्क करने की बात नहीं मिलती थी। लेकिन जब समय बदला, अठारहवीं सदी आई, तो लोगों के पास बहुत सारे अवसर हो गए कि वो हर चीज़ पे अपनी बुद्धि लगा सकते थे, तर्क कर सकते थे, बोल सकते थे कि हमें ये चीज़ ठीक नहीं लग रही है, ये चीज़ गलत है, इसमें ये होना चाहिए, इस प्रकार की बातें आती थी। तो मनुष्य जो है उसमें जानकारी ले सकता था, जान सकता था, बहस कर सकता था, उसे आज़ादी थी। पुराने समय में ये आज़ादी उस तरह से नहीं थी, लेकिन अठारहवीं सदी में आने के बाद बहुत सारी जनसंख्या भी बढ़ गई, लोगों ने एक दूसरे के विचारों को समझ लिया, लोगों का आवागमन एक स्थान से दूसरे स्थान होने लगा। और फिर इन सब चीज़ों के कारण से उन्होंने साथ ही साथ हमने पहले जैसे देखा था जो ग्रंथ है बाइबिल इत्यादि का भी अनुवाद होने लग गया दूसरी भाषाओं में, क्षेत्रीय भाषाओं में। अब लोग क्या है, अगर अनुवाद हो गया, उनको पता है उसमें क्या लिखा है, यदि कोई उन्हें दूसरी बात बता रहा है तो वो उस पर बहस कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं और इस प्रकार डिस्कस करके अपने आधार पे चीज़ों को लगा सकते हैं, निर्णय ले सकते हैं। इसके साथ साथ जो विज्ञान है ये भी एक कारक बना, प्रबोधन का बहुत बड़ा कारक बना। क्योंकि विज्ञान को हमने देखा है कि तकनीकें विकसित होती हैं तो बहुत सारी चीज़ों से लोगों की धारणा हट जाती है। जैसे उदाहरण के तौर पे पहले, जब बहुत पहले ये समझा ही नहीं जाता था कि धरती जो है वो एक ग्रह है और वो चक्कर लगाती है सूर्य के, इस पर बहुत बहस होती थी। लेकिन बाद में विज्ञान ने बताया कि जो धरती है वो सूर्य के चक्कर लगाती है।
और ये बात प्रमाणित भी विज्ञान ने कर दी। और इस प्रकार से प्रमाणित होने के साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें हैं। लोग अंधेरे में जाने से डरते थे, कई प्रकार की रूढ़िवादिताएं थी, कई प्रकार की मान्यताएं थी जो विज्ञान ने तोड़ दी और लोगों की सोच को पूरी तरह से बदल दिया। और जो संदेश है ये भी माना जाने लगा, चूंकि मनुष्य तो एक तरह से भौतिक प्राणी है, तो उसका जो शरीर है किस प्रकार से बना है, किस प्रकार से उसका जीवन है और किस प्रकार से उसे धर्म को मानना है। तो यहाँ पे जब बात आई विज्ञान की, तो धर्म जो है यहाँ पे लोगों ने विवाद भी किया, साथ ही साथ बहस भी किया, क्योंकि एक बहुत बड़ी बात थी विज्ञान के बनाम धर्म। अर्थात लोगों का मानना था, जो प्रबोधक थे, प्रबोधन थे, वे मानते थे विज्ञान लोगों को साहसी बनाता है और जो धर्म है वो भीरू बनाता है, भीरू या डरपोक बनाता है। अर्थात लोगों को कुछ भी काम करने से पहले सोचना पड़ता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और उनके मन में डर पैदा किया जाता है, यदि आप गलत करेंगे, अगर आप कुछ बुराई करेंगे तो आपको सजा होगी, पाप होगा। साथ ही साथ धर्म के नाम पे अलग-अलग धर्म के लोगों के बीच आपस में लड़ाइयाँ होती थी, तो ये भी कहा जाता था धर्म के नाम पे खून बहता है, और भी बहुत सारी बातें होती हैं। साथ ही साथ जो चर्च का जो कामकाज था, जो कि संपदा इकट्ठा करने का और पुजारियों का जो था, लोगों को नीतियों में बांधना, साथ ही साथ मंत्र इत्यादि, यज्ञ इत्यादि करने का काम जो था वो बताया जाता था, तो लोगों की इससे बहुत ज़्यादा परेशानी होती थी। विज्ञान जो है इससे उन लोगों को दूर ले जाता था। तो ये जो है प्रबोधन जो है, अर्थात Enlightenment जो है, इसके लिए विज्ञान बहुत बड़ा कारक साबित हुआ, अवधारणा जो है विकसित हुई। साथ ही साथ जो विज्ञान है उससे विश्व की बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी लोगों को मिल रही थी, नए नए आविष्कार हो रहे थे, तो लोग एक स्थान से दूसरे स्थान आसानी से जा पा रहे थे। गाड़ियों का प्रयोग करना, साइकिल का प्रयोग करना, और उसके बाद रेलगाड़ियाँ, अब जैसे आने वाले समय में हवाई जहाज आए, तो धीरे धीरे इस प्रकार की चीज़ें आने लगी, लोग एक दूसरे स्थान पर जाने लगे। और जब मनुष्य जो धरती का था वो आसमान में भी जाने लगा, उड़ने भी लगा, और बहुत सारी टेक्नोलॉजी से प्रयोग करके चीज़ों को समझने लगा कि चीज़ें क्या है। अर्थात ये अब समझ आने लगे जो धरती पर जो भौतिक वस्तुएं हैं वो क्या चीज़ें हैं। ये चीज़ें जानने के बाद लोगों के बीच ये विश्वास और बढ़ने लगा कि जो विज्ञान है और जो धार्मिक लोग थे उन्हें ये लगने लगा कि जो विज्ञान है वो लोगों को नैतिकता से दूर ले जा रहा है। ये कुछ जो विचारधारा थे इसकी आलोचना भी की जाती थी। इसके अलावा एक और कारक है स्वतंत्रता।
हमने देखा था कि लोगों को स्वतंत्रता मिल रही थी, जो पुरानी व्यवस्थाएं हैं वो खत्म हो रही थी, गुलामी, दास प्रथा और भी बहुत सारे जो इस प्रकार की चीज़ें थी जो लोगों को आज़ादी के साथ अपनी बातें नहीं करने दे रही थी, वो खत्म हो रही थी। अब ये चीज़ें खत्म होने के बाद प्रबोधकों ने इन चीज़ों को विकसित किया कि ये जो है निरंकुश शासक हैं, जो विभिन्न प्रकार के लोग हैं जो कि लोगों पे कंट्रोल करके रखते हैं, लेकिन बहुत सारे प्रबोधक जो थे वे इन लोगों के साथ में थे, उनके मित्र और सलाहकार थे, तो उनको आज़ादी मिल जाती थी अपनी बातों को कहने की और वो आज़ादी के साथ अपनी बात कह पाते थे, अर्थात उन्हें बिना डर के बात कहने का अवसर मिलता था। तो इससे प्रबोधन का सिद्धांत बहुत विकसित हुआ। लेकिन जो प्रबोधन था उससे हटकर कुछ हद तक ये कहा जा सकता है कि जब एक विचारधारा आती है तो निश्चित तौर पे उसके सामने दूसरी विचारधारा भी आती है। प्रबोधन जो था उसकी आलोचना भी बहुत सारे लोगों ने की, जो कि ये इस प्रकार थे कि जो लोग थे वे विज्ञान को बहुत अधिक महत्व दे रहे थे, लेकिन जो लोग धर्म से जुड़े हुए लोग थे उनका ये मानना था, साथ ही साथ प्रबोधक के विपरीत लोग थे उनका ये मानना था प्रबोधन के कि जो विज्ञान है वो तरक्की तो हमें देगा, लेकिन हमारी जो पुरानी चीज़ें हैं, जो हमारी मौलिक चीज़ें हैं, जो प्राकृतिक संपदाएं हैं, वो धीरे धीरे नष्ट हो जाएंगी और इसके लिए उनकी आलोचना की जाती है। साथ ही साथ जीवन में जो धर्म है, भाईचारा है और दूसरे सिद्धांत हैं वो इससे नष्ट हो जाएंगे। इस प्रकार से उनका मानना था। जो रूमानी चीज़ें हैं अर्थात कविता, गजल, जैसे भारत में पहले का, कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम और भी बहुत सारी रचनाएं थी जो लोगों को भावनाओं से जोड़ती थी, रूमानी भावनाओं से जोड़ती थी, भाव की तरफ उनका ज़्यादा जोर था। लोगों के आपसी संबंधों के बीच में बात करने का जो तरीका था वो प्रबोधन के खिलाफ था, अर्थात प्रबोधन जो मानते थे उसके विपरीत कुछ विचारधाराएं थी जो मानी जाती थी। बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने रोमानियत को बढ़ावा दिया। चीन की, भारत की जो संस्कृति है, जिस प्रकार से यहाँ पे संस्कृति है, उसे अधिक से अधिक पसंद किया गया, साहित्य को सराहा गया, जो कि प्रेम पे और अन्य प्रकार की चीज़ें जो ईश्वर के साथ जुड़ने के लिए प्रेम भाव इत्यादि की चीज़ें हैं, जो पूजा पाठ के तरीके हैं, उन चीज़ों को ध्यान दिया और स्पष्ट रूप से इन चीज़ों को ज़्यादा महत्व दिया उन्होंने। तो ये है प्रबोधन अर्थात Enlightenment जो था उस समय पे। इसे माना जाता है अठारहवीं सदी में, चूंकि विज्ञान ने बहुत सारी तरक्की की तो लोगों के बीच निश्चित तौर पे ये बातें आती थी जो विज्ञान जो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो लोगों का जीवन किस प्रकार से होगा, लोग अपना जीवन जीने के लिए क्या करेंगे। यदि विज्ञान का पूरी तरीके से प्रयोग करेंगे तो मनुष्य भौतिकवादी हो जाएगा, अर्थात भौतिक साधनों का प्रयोग करेगा। आपस की जो भावनाएं हैं, आपस के जो प्रेम संबंध है, रिश्तेदारी है, वो बहुत हद तक इससे प्रभावित होगा। और साथ ही साथ इसके लिए जो आलोचक थे आलोचना करते थे, लेकिन विज्ञान ने भी समय के साथ साथ अपना काम किया। जो ये विकास की अवधारणा इत्यादि थी, आज के समय में भी आप देख सकते हैं इसी प्रकार की बातें होती रहती। चूँकि समय ज़्यादा नहीं हुआ, सन अट्ठारहवीं सदी जो है उसके बाद अभी हमारे पास है बीसवीं सदी जो चल रही, इक्कीसवीं सदी, इस प्रकार से तो समय बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, समय के साथ साथ परिवर्तन हो रहा है और इसी प्रकार से अलग अलग विचारधाराएं जो हैं समाज पे बहुत ज़्यादा महत्व दे प्रभाव करती हैं। और जो धर्मसुधार है उसमें रूढ़िवादिता को दूर करने के लिए और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए समय समय पर विभिन्न प्रकार के विचारकों ने अपनी बातें रखी और उन सब का प्रभाव प्रबोधन के रूप में हमें दिखाई देता है। चूँकि विज्ञान का बहुत ज़्यादा प्रयोग होने लग गया था, प्रबोधन जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा आंदोलन कहा जा सकता है, या ये कहा जा सकता है कि ये एक आईना है हमारे समाज का, हमारी दुनिया का, कि किस प्रकार से हमारी दुनिया जो है वो परिवर्तित हो रही है समय के साथ साथ। तो धर्मसुधार और प्रबोधन में आजकल इतने बच्चों, आपसे अनुरोध है कि हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ वीडियो ज़रूर देखते रहिए। हम आपके लिए इसी प्रकार वीडियो लेकर आते हैं जो आपसे जुड़ी है, जो आपके काम की है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। जल्दी आऊँगा नए वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।